अभी जो चंद्र ग्रहण है इस साल, दृक सिद्धांत पंचांग गणित के अनुसार, चिलकमर्ती पंचांग के अनुसार 28 तारीख 28 अक्टूबर के रात को, मतलब 29 के सुबह सुबह, अगर हम ज्योतिष शास्त्र में देखेंगे, जब तक सूर्योदय नहीं हुआ, सूर्योदय के बाद ही दिन बदलता है। हमारा अंग्रेजों के हिसाब से 12 बजे बदलना हमारे लिए वो नियम नहीं है। तो शास्त्रों के अनुसार आप देखा गए तो ये 28 के रात को ग्रहण हो रहा है, शनिवार के रात को ग्रहण हो रहा है, क्योंकि सूर्योदय के पश्चात ही हमें रविवार का प्रवेश 29 आता है। आज के ज़माने में जो अंग्रेजों के गणनों के अनुसार अगर आप देखेंगे तो वो 29 के रात है। अब ये ग्रहण काल कब हो रहा है? दृक सिद्धांत पंचांग गणित के अनुसार विशेष रूप से 28 तारीख के रात को, मतलब 29 जो आ रहा है, रात को एक बज के पाँच मिनट के समय में ग्रहण का प्रवेश होगा और ये दो बज के बाईस मिनट को ग्रहण समाप्त होगी। ये पूरे काल जो है एक घंटा अठारह मिनट, सत्रह अठारह मिनट का जो है ये समय का ग्रहण काल है। और ग्रहण का जो मेन मध्यस्थ काल जो है एक बज के फोर्टी फोर, मतलब फोर्टी फोर, फोर्टी फाइव मिनट, ये जो समय है उस समय में ग्रहण का मध्यस्थ काल जो है उसी समय में बताया गया है। अब दूसरा, इस बार ये जो ग्रहण हो रहा है ये, ये जो है राहुग्रस्त ग्रहण, पाक्षिक राहुग्रस्त चंद्र ग्रहण बताया गया है। तो पाक्षिक राहुग्रस्त चंद्र ग्रहण मतलब आज के समय में मेष राशि में गुरु राहु का मिलन, गुरु चंडाल योग का मिलन वहां पे है, और वहां पे मेष राशि में अश्विनी आश्वयुज मास के पौर्णिमी जो दिन है उसको आश्वयुज पौर्णिमी अश्विनी नक्षत्र में, मतलब चंद्र मेष राशि में रहने के समय में ये ग्रहण आ रहा है। तो गुरु चंद्र राहु ये तीनों का मिलन होना, कन्या राशि में केतु होना, इस समय में ये ग्रहण होने के कारण और ये रात को होने के कारण 28 के रात को, मतलब 29 के जो सुबह का काल जो आज के समय के अनुसार ये ग्रहण हो रहा है, ये सबको ये जानना जरूरी है।
जी जी आ, तो ये ग्रहण जो हो रहा है एक घंटा, जैसे आपने बताया कि रात के समय में हो रहा है, यानी 28 को और 29 को सुबह हो रहा है। सूतक काल के बारे में जो जानना चाहते हैं हम कि सूतक काल क्या होता है और सूतक काल कब से लग रहा है, क्योंकि 9 घंटे मैंने सुना है कि 9 घंटे पहले से जो है माना जाता है।
हम्म, हम्म, हम्म। देखिए, ग्रहण के समय जो सूतक काल है इसमें अलग-अलग प्रांत के अलग-अलग विधान हैं। फिर भी ये सूतक काल की अगर शास्त्रों के अनुसार माना गया तो जो भी ग्रहण समय हो रहा है उससे दो ढाई घड़ी विघड़ी के समय पहले हमें उस समय को छोड़ना चाहिए। मतलब मेरे हिसाब से ग्रहण रात को एक बजे हो रहा है तो आठ बजे पहले से जो भी उस दिन खाने पीने का काम पूरा कर लेना चाहिए। आठ बजे के बाद खाने पीने का चीज़ें ना करना और ग्रहण का नियम पालन करना उचित माना गया है। कोई भी व्यक्ति ग्रहण से पहले चीज डरना नहीं चाहिए। ग्रहण जो है एक क्रिया है, ये हर साल कहीं ना कहीं कोई ना कोई ग्रहण होता रहता है। कुछ ग्रहण भारत देश में दिखता है, कुछ भारत में नहीं दिखता है। बट ये भी जो भी हमारे शास्त्रों में ग्रहण को अत्यंत पवित्र माना गया है। जो भी व्यक्ति ग्रहण को अपवित्र सोचता है उससे बड़ा मूर्ख कोई नहीं है, क्योंकि ग्रहण एक योग है। क्यों? बहुत सारे महा महापुरुष लोग, आध्यात्मिक चिंतन करने वाले लोग ग्रहण के इंतजार करते हैं। ग्रहण में जो भी व्यक्ति दान, <clears throat> जप, तप, होम आदि कार्य करते हैं, मामूल मामूल दिन में, मतलब जो भी नॉर्मल डे में आप लोग ये काम जो भी काम करते हैं, इसका जो भी फल मिलता है उससे विशेष रूप से फल ग्रहण के दिन अगर जो भी आप जप करते हैं, तप करते हैं, दान करते हैं, होम करते हैं, उसका अधिकतर फल मिलता है। इसका मतलब ग्रहण का महत्व आप समझो।